प्रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाई लेटेस्ट खबरे सबसे पहले और लड़की बेसुद होकर सोती रही कानपूर के अठ्या आथाना क्षेत्र में रहने वाले श्रमन को मार की बेटी खुश्बू बाहर बरामदे में चादर ओढ़े सो रही थी और फिर धीरे धीरे सभी गाउग वाले श्रमन को मार के घर ये माजरा देखने इकठा हो गए काफी देर बाद साप खुश्बू के पास से चला गया साप के गले से हटते ही खुश्बू बेहोश हो गई पुरे गाउग वाले इस घटना को देव ये चमतकार मान रहे है उनका कहना है कि तीन घंटे तक साप के गले में लिपटे रहने के बावजूद उसने लड़की को नहीं डंसा यह केवल चमतकार ही हो सकता है गाउं के लोगों ने बताया कि जिस समय खुश्बू के गले में साप था उस समय वे सबके सवालों का जवाब दे रही थी और यही नहीं खुश्बू ने सभी को आशिरवाद भी दिया खुश्बु ने होश में आने के बाद अपने परिवार वालों को बताया कि उसके सपने में नाग देवता आये थे उन्होंने ही मुझे बताया था कि बहुत जल्द मैं तुम्हारे पास आने वाला ही बताया जा रहा है कि वहां मौझूद लोगों ने सापको शिव का रूप समझ कर फुल मालाओं की वर्षा करने शुरू कर दिया